पढ़ना है अपन को। चलो अपन क्लास को शुरू करते हैं और पढ़ते हैं अपन। आज अपन बात करने वाले हैं शोक के बारे में बात करने वाले हैं। शोक, शोक क्या होता है भाई? अगर बात करें अपन शोक की तो शोक क्या होता है? शोक की बात करें अपन, शोक कहते हैं ना यार शोक लग गया उसको, तो शोक, शोक क्या होता है? ये वो शौक नहीं है कि जो किसी को बीड़ी पीने का, किसी को सिगरेट पीने का शौक लग गया है, है ना। ये वो शौक नहीं है कि किसी को बीड़ी पीने का शौक लग गया और किसी को सिगरेट पीने का शौक लग गया या किसी को विस्की पीने का शौक लग गया, है ना। तो ये शौक नहीं है। शौक की अगर बात करें तो हम क्या होता है, शौक किसे कहते हैं अपन? शौक के अंदर जो है, यानी कि इसके अंदर जो है, अगर मैं पहले समझे अपन इसको, तो इसके अंदर जो ऑक्सीजन होती है, देखो सबसे पहली बात तो बात करें इसमें क्या होता है, जो टिश्यू परफ्यूजन है, tissue perfusion, tissue perfusion fusion जो है कम हो जाता है। टिश्यू परफ्यूजन से अर्थ क्या है मैं अभी आपको समझा रहा हूं, नोट्स बाद में बनाऊंगा। टिश्यू परफ्यूजन का मतलब ये है कि जैसे मान लो ये ऊतक है, ये मान लो ये ऊतक है, ऊतक, ये क्या है ऊतक, यानी कि बात करें अपन टिश्यू है। तो बताओ मेरी बात सुनो, हमारे जो ऊतक के अंदर जो है ये किस पे जिंदा रहता है? हमारे ऊतक किस पे जिंदा रहते हैं? जो हम खाना खाते हैं उसके ऊपर जिंदा रहते हैं। अब खाना हमारे बॉडी में कैसे जाता है? मान लो कोई आपने खाना खाया, है ना, खाना खाया वो कैसे जाता है? हमने पहले खाना खाया, स्टोमक में गया, स्टोमक में से इंटेस्टाइन में गया, इंटेस्टाइन से क्या होता है हमारे ब्लड के अंदर जाता है, है ना। और ब्लड से कहाँ जाता है? ब्लड से जो है किसमें जाता है? हमारे ऊतकों के अंदर जाता है। जैसे मान लो आपने खाना खाया, सपोज करो हम बात करें यहाँ पर, ठीक है, सिंपल सी बात करें तो जैसे इस प्रकार से पहले हम समझे, जैसे मान लो आपने क्या किया, ये आपने कुछ खाना खाया, ठीक है, यहां से खाना खाया और ये कहां पे गया? स्टोमक में गया। स्टोमक में किसमें गया? स्टोमक में, स्टोमक। अब स्टोमक से ये हमारे मान लो ये हमारी आंख है, क्या है हमारी आंख? आंख भी क्या है, एक ऊतक ही तो है। आंख भी क्या है, एक ऊतक है, एक टिश्यू है। और यहां से ये खाना क्या है, किसके, खाना और ऑक्सीजन, ऑक्सीजन और खाना क्या, फूड, फूड क्या है, ग्लूकोज। ये दोनों चीजें होती है, ग्लूकोज। ये क्या पर आ जाती है, ये आ जाती है किसके अंदर, हमारी आंख के अंदर। किससे? ब्लड से आती है। किससे आती है? ब्लड से आती है, ब्लड, ब्लड से आती है। लेकिन ये जो शोक कंडीशन ऐसी होती है कि इसके अंदर क्या होता है कि जो है प्रॉपर यहां पर ब्लड प्रेशर नहीं आ पाता है, प्रॉपर ब्लड प्रेशर नहीं आता है, ब्लड प्रेशर प्रॉपर नहीं आ पाता है, यानी कि इसके अंदर जो टिश्यू परफ्यूजन है वो कम हो जाता है। टिश्यू परफ्यूजन का मतलब जैसे कि वहां पर पानी की सप्लाई जो है बिल्कुल कम हो जाती है, ठीक है, वहां पर पानी की सप्लाई कम हो जाती है, ठीक है। अब पानी की सप्लाई कम हो गई तो वहां पर न्यूट्रिशन भी नहीं मिलेंगे, ऑक्सीजन भी नहीं मिलेगी, और इस कंडीशन में क्या हो जाएंगे, हमारे टिश्यू जो है वो मर जाएंगे। क्या मर जाएंगे? टिश्यू मर जाएंगे, यानी ऊतक जो है डैमेज हो जाएंगे। तो सिंपल सी बात करें अपन तो एक एक तरह से ये क्या है, एक लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन है, है ना, लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन है। जैसे अभी मैंने बोला कि हमारे एक साथी, उनको क्या है, अटैक आ गया। अटैक में भी क्या होता है, अटैक आ गया। अटैक में क्या होता है, देखो अटैक, अटैक का मतलब होता है कि जो हार्ट है।
हार्ट ने क्या क्या हार्ट है उसने क्या करना, काम करना बंद कर दिया, यानी ये क्या होगा, डिक्रीज हो गया, क्या होगा, डिक्रीज हो गया। अब इससे क्या होगा कि भाई जो ब्लड है, जो ब्लड है उसके पूरी बॉडी के अंदर नहीं नहीं जाएगा, है ना, ब्लड जो है उसके बॉडी के अंदर नहीं जाएगा, ऊतकों में नहीं जाएगा, ऊतकों में नहीं जाएगा तो इसका मतलब क्या हो जाएंगे, वहां पर ऑक्सीजन भी नहीं जाएगी, ऑक्सीजन नहीं आएंगे तो डेड हो जाएंगे, ठीक है, सिंपल सी बात है। तो यहां पर अगर इसको समझे अपन, तो यहां पर अपन लिखें इसको, तो ये क्या कंडीशन होती है, ये एक कंडीशन होती है, है ना, सिंपल सी बात करें तो ये एक कंडीशन होती है। कंडीशन क्या होती है, ठीक है, यानी कि शोक में, है ना, क्या होता है, शोक में क्या होता है, यहां पर, यहां पर शोक में क्या होता है, टिश्यू परफ्यूजन, यहां पर लिख लेना, यहां पर लिखो सर्कुलेटरी, है ना, कोलैप्स हो जाता है, जिसके कारण कारण क्या होता है, जिसके कारण न्यूट्रिशन, है ना, टिश्यू परफ्यूजन कम हो जाता है, कम हो जाता है और टिश्यू में ऑक्सीजन एंड न्यूट्रिशन की कमी हो जाती है, की कमी हो जाती है। क्या हो जाती है उसके अंदर, टिश्यू परफ्यूजन कम हो जाता है और उसके अंदर क्या हो जाती है, है ना। सर मुझे कैसे जानते हो, कौन जान रहा जुम क्यू, सर एमसीक्यू नहीं होगा क्या, नहीं होगा, है ना, पहचान लिया, हाँ ठीक है सूफी ठाकुर, कौन किसको जान रहा है भाई, हाँ ठीक है। इसके अंदर क्या हो जाता है, टिश्यू परफ्यूजन कम हो जाता है। ये क्वेश्चन अब एग्जाम के अंदर पूछा जाता है, मैं आपको बता दूं, ये क्वेश्चन यहां से पूछा जाता है, यहां ये पूछा जाता है कि टिश्यू परफ्यूजन कम हो जाता है उसे क्या कहते हैं अपन, तो यहां पर इसे क्या कहेंगे अपन, टिश्यू परफ्यूजन कम हो जाता है इसे क्या कहते हैं अपन, इसे कहते हैं अपन शोक। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, उसे कहेंगे अपन शोक। अब अपन इसकी बात कर लेते हैं, यानी कि यहां पर बात करें अपन, या फिर ऐसे भी बोल सकते हैं कि भाई प्रॉपर जो है उनको प्रॉपर जो ब्लड नहीं मिल पाता है इसलिए टिश्यू डैमेज हो जाते हैं, है ना।
Please request to all send study related message to other message, है ना। प्रैक्टिकल स्किल के एक दिन भी करा लो, हाँ प्रैक्टिकल स्किल पे भी कराएंगे भाई। मेरी बात सुनो, ऐप के अंदर सौ क्वेश्चंस मैंने डाल रखे हैं, सौ से डेढ़ सौ क्वेश्चन है, एक बार उनको कर लो आप, प्रैक्टिकल वाले भी करवा दूंगा मैं, ठीक है। पहले तो ये तो कर लो आप, जो पढ़ा रहे हैं उसको पढ़ लो, ठीक है। तो ये इसे कहते हैं अपन शॉक। अब यहां पर बात करें इसके टाइप्स की, यानी कि इसके प्रकार कौन कौन से होते हैं, टाइप्स। तो टाइप्स कौन कौन से होते हैं भाई इसके टाइप्स, इसमें से क्वेश्चन आता है, इसमें टाइप्स में से तो कौन कौन से टाइप्स होते हैं इसके शॉक के। अगर हम सिंपल सी बात करें शॉक की, तो यहाँ पर टाइप्स, अगर यहाँ पर चलते हैं अपन, इसमें टाइप कौन कौन से होता है, टाइप्स, टाइप्स की बात करें अपन, तो यहां पर अगर टाइप्स की बात करें तो टाइप्स के अंदर जो है कौन कौन से टाइप्स होते हैं, देखो टाइप्स के अंदर जैसे कार्डियोजेनिक शॉक हो गया, कार्डियोजेनिक शॉक है ना। इसके अलावा यहां पर हो गया हाइपोवोल्यूमिक शॉक, हाइपोवोल्यूमिक वॉल्यूमिक शॉक, ठीक है। इसके अलावा न्यूरोजेनिक शॉक, शॉक, इसके अलावा सेप्टिक शॉक, इसके अलावा जो है अपना क्या हो गया एनाफाइलेक्टिक शॉक, मैं इधर लिख देता हूं, यहां लिख देता हूं मैं, और भी है ये लिख देता हूं मैं, एनाफाइलेक्टिक शॉक, शॉक है ना। इसके अलावा इलेक्ट्रिक शॉक, ये सब क्या है शॉक के टाइप है, ठीक है। ध्यान रखना है सब क्या है शॉक के टाइप है, ठीक है। तो यहां पर जो अगर बात करें, देखो यहां पर इनमें से बहुत बार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे गए। कार्डियोजेनिक शॉक, कार्डियोजेनिक शॉक की बात करें तो इसका मतलब क्या होता है, इसके अंदर जो है हार्ट पंप नहीं करता है। क्या नहीं करता है इसके अंदर, हार्ट पंप नहीं करता है, ठीक है। हाँ ऑब्स्ट्रक्टिव शॉक, ठीक है, बहुत सारे हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ जो मैं जो इंपॉर्टेंट शॉक है वो ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हाँ इसमें क्या होता है, हार्ट पंप नहीं करता है, ठीक है, वेरी गुड, है ना। और यहां पर अगर बात करें हाइपोवोल्यूमिक शॉक, हाइपोवोल्यूमिक शॉक का मतलब ये होता है, कहने का मतलब हाइपो, हम बात करें किसकी, हाइपोवोल्यूमिक शॉक की, तो हाइपोवोल्यूमिक शॉक के अंदर क्या होता है, हमारी बॉडी के अंदर जो है फ्लूइड की कमी हो जाती है। अब फ्लूइड की कमी कैसे होती है भाई, मेरी बात सुनो, फ्लूइड की कमी कैसे होती है, या तो चोट लग गई हो तो ब्लड बह जाता है, या फिर इसका बाद में अगर बात करें अपन, जैसे डिहाइड्रेशन की कंडीशन होगी हो, है ना, है ना, जैसे मान लो बहुत ज्यादा किसी को दस्त लग गई हो, है ना, बहुत ज्यादा दस्त लग गई हो और बहुत ज्यादा डायरिया हो गया हो और उसके अंदर जो है फ्लूइड की कमी हो गई हो, है ना, हिमोरेज, बिल्कुल हिमोरेज की वजह से हो सकता है। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम के अंदर पूछा गया है कि यदि हिमोरेज होता है, यदि हिमोरेज होता है तो उसे क्या कहेंगे अपन, कार्डियोजेनिक शॉक कहेंगे या उसको हाइपोवोलेमिक शॉक कहेंगे? तो उसे कहेंगे अपन जो क्या कहेंगे उसे अपन, उसे कहेंगे अपन हाइपोवोलेमिक शॉक। न्यूरोजेनिक शॉक का मतलब यानी कि बात करें अपन तो यानी कहने का मतलब ये मोस्ट ऑफ किसमें होता है, स्पाइनल कॉर्ड की इंजुरी होने के कारण होता है। किसकी वजह से? स्पाइनल कॉर्ड की इंजुरी, और वो भी कैसे, जैसे इंजुरी हो गई हो, है ना, चोट लग गई हो, है ना, तो उसकी वजह से होता है। सेप्टिक शॉक की बात करें तो इन्फेक्शन की वजह से होता है, और एनाफाइलेक्टिक शॉक की बात करें अपन तो एलर्जी कंडीशन में होता है, और इलेक्ट्रिक शॉक जो है इलेक्ट्रिसिटी की वजह से होता है। बिल्कुल मैं आपको इसको सबके बारे में लिखा देता हूं। मैं सबसे पहले अपन बात करते हैं कार्डियोजेनिक शॉक की। कार्डियोजेनिक शॉक, इसकी इटियोलॉजी क्या है भाई? भाई मैंने अभी आपको बताया था कार्डियोजेनिक शॉक के अंदर क्या होता है। कार्डियोजेनिक शॉक, कार्डियोजेनिक शॉक क्या होता है भाई? कार्डियोजेनिक शॉक ये होता है कि इसके अंदर जो है हार्ट पंप नहीं करता है। जब हार्ट पंप नहीं करेगा तो वहां पर जो है प्रॉपर जो है ब्लड सप्लाई भी नहीं होगा, और ब्लड सप्लाई नहीं होगा तो मतलब क्या है, वहां पर टिश्यू परफ्यूजन नहीं होगा, टिश्यू परफ्यूजन नहीं होगा तो मतलब वहां के जो है क्या हो जाएंगे, टिश्यू डैमेज हो जाएंगे। ठीक है, हाँ, तो इसकी बात करें, इसमें इसमें क्या क्या कंडीशन की वजह से हो सकता है, हार्ट अटैक, अटैक की वजह से हो सकता है, है ना। दूसरी बात congestive heart failure, congestive heart failure failure है ना, इसकी वजह से हो सकता है कंजेस्टिव हार्ट फेल्योर, यानी कि पूरा हार्ट फेल हो जाता है, धीरे धीरे पूरा हार्ट जो है वो क्या हो जाता है, फेल हो जाता है, तो कंजेस्टिव हार्ट फेल्योर की वजह से हो सकता है, है ना, ठीक है, ये हो सकता है इसकी वजह से। इसमें क्या होता है, इसमें क्या होता है, इसमें जो है हार्ट क्या है, ब्लड को को पंप नहीं करता है, पंप नहीं करता करता है। ध्यान रखना इसमें जो है हार्ट जो है ब्लड को पंप नहीं करता है, इसीलिए इसे क्या कहते हैं अपन, कार्डियोजेनिक शॉक कहते हैं। बिल्कुल फेल्योर हो जाता है, है ना। कंजेस्टिव हार्ट फेल्योर जानते हो ना आप, जैसे मान लो ये अपना हार्ट है, ये ये हार्ट है, तो यहां पर क्या होता है, राइट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल, ऐसे राइट वेंट्रिकल है ना, और लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल। तो पहले इधर से फेल होता हुआ ये फेल होगा, ये फेल होगा, ऐसा पूरा पूरा क्या हो जाता है, हार्ट फेल हो जाता है। ठीक है, उसे कहते हैं अपन जो है कंजेस्टिव हार्ट फेलियर। ठीक है, इसके बाद बात कर लेते हैं अपन यहाँ पर नेक्स्ट है वो अपना है क्या है नेक्स्ट, नेक्स्ट अपन ने क्या पढ़ा था यहाँ पर, नेक्स्ट है अपना हाइपोवोल्यूमिक शॉक।
Hypovolemic मिक shock, hypovolemic shock, ठीक है, हाइपोवोल्यूमिक शॉक। इस शॉक के अंदर जो है क्या होता है, इसके अंदर क्या होता है, इसमें क्या होता है, फ्लूइड का का लॉस हो जाता है। क्या हो जाता है इसके अंदर, फ्लूइड का लॉस हो जाता है, है ना। फ्लूइड कोई सा भी हो सकता है, हाँ। अब उसके अंदर फ्लूइड ही नहीं रहेगा, मेरी बात सुनो, फ्लूइड ही नहीं रहेगा बॉडी में तो पंप क्या होगा भाई? हार्ट तो पूरी तरह से काम कर रहा है, लेकिन बॉडी के अंदर फ्लूइड ही नहीं है तो वो क्या है, वो पंप नहीं करेगा, और पंप नहीं करेगा तो उसकी वजह से क्या भाई, भाई है ना, हाँ भाई उसमें क्या होता है कि जैसे कि भाई वो पंप, भाई हार्ट तो काम सही से कर रहा है लेकिन वहां पर फ्लूइड ही नहीं पहुंच रहा है, ठीक है। चलो नेक्स्ट इसके अंदर बात कर लेते हैं, इसके अंदर क्या क्या किस किस कंडीशन में हो सकता है। जैसे हीमोरेज है ना, हीमोरेज यानी कि रक्त स्राव, रक्त स्राव, रक्त स्राव है ना, यानी कि बहुत ज्यादा खून निकल रहा हो, ठीक है, खून निकल रहा हो, जैसे कि टू लीटर के लगभग लॉस हो गया हो, है ना, टू लीटर के लगभग लॉस हो गया हो मान लो, ठीक है, तो इसे हीमोरेज की कंडीशन में हो सकता है। इसके अलावा क्या हो सकता है, है ना, जैसे कि ट्रोमा हो सकता है, ट्रोमा की कंडीशन में ट्रोमा इंजुरी हो गई हो, है ना, चोट की वजह से, चोट की वजह से लॉस हो गया हो। इसके अलावा क्या है, डायरिया, बहुत ज्यादा सीवियर डायरिया, यहां पे लिख लो सीवियर डायरिया, ठीक है, ये हो सकता हो, है ना, बहुत ज्यादा, हाँ, डिहाइड्रेशन की कंडीशन, बहुत ज्यादा सीवियर डायरिया हो, ठीक है, हाँ। इसके अलावा सीवियर अनीमिया, अनेमिया, ये भी इसी में आता है भाई, अनीमिया, तो ध्यान रखना, ये पूछे आपसे कौन से टाइप के शॉक में आता है, तो इसी में आता है, है ना, सीवियर अनीमिया, बहुत ज्यादा अनीमिया हो। और हीट स्ट्रोक, हीट स्ट्रोक की कंडीशन में भी क्या होता है भाई, हीट से बहुत ज्यादा एक्सपोजर हो गया तो उस कंडीशन में भी ये इसकी वजह से हो सकता है, ठीक है, हाँ। जैसे बर्न वाला पेशेंट होता है, अब मान लो कोई आपसे पूछे बर्न वाला पेशेंट है तो उसमें क्या होता है भाई, बर्न वाले पेशेंट के अंदर भी हाइपोवोल्यूमिक शॉक होता है। क्या होता है, हाइपोवोल्यूमिक शॉक, क्योंकि जल गया, जल गया तो क्या हो गया, फ्लूइड लॉस हो गया, फ्लूइड लॉस हो गया तो उसके अंदर क्या हो जाएगा, हाइपोवोल्यूमिक शॉक हो जाएगा। आप लोगों से पूछा जा सकता है कि बर्न वाले पेशेंट के अंदर कौन सा शॉक होता था, उसके अंदर भी कौन सा होता है, हाइपोवोल्यूमिक शॉक, ठीक है, हाँ, फ्लूइड डिफिसिट हो गया तो आप यहाँ यहाँ भी लिख सकते हैं बर्न की कंडीशन हो, बर्न की कंडीशन, बर्न कंडीशन में, है ना, बर्न कंडीशन में भी क्या हो सकता है, या हीट स्ट्रोक, है ना, जिसे कहते हैं अपन हीट से ज्यादा एक्सपोजर हो, ठीक है, तो यहां पर ये ये कंडीशन के अंदर क्या हो सकता है, जो है हाइपोवोल्यूमिक शॉक हो सकता है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन यहाँ पर, नेक्स्ट क्या पढ़ा अपन ने, नेक्स्ट है जो अपना वो है Neurogenic shock, neurogenic shock next है वो अपना neurogenic shock, genic shock, neurogenic shock. हम बात करें न्यूरोजेनिक SHOCK की, तो न्यूरोजेनिक SHOCK क्या होता है भाई? न्यूरोजेनिक SHOCK की अगर बात करें तो इसके अंदर क्या होता है, आपको पता होगा हमारी बॉडी के अंदर क्या होती है, हाँ वेरी गुड, हमारी बॉडी के अंदर ये स्पाइनल कॉर्ड होता है, स्पाइनल कॉर्ड होता है। अच्छा, हमारी बॉडी के अंदर कितने वर्टेब्रा होता है? हाँ, हमारे बॉडी के अंदर वर्टेब्रा होता है ना, ये क्या है, ब्रेन है, यहां से क्या निकलती है, नर्व निकलती है, क्या निकलती है, नर्व निकलती है, ऐसे ऐसे है ना, ऐसे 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 ऐसे। जो नर्व होती है इसमें क्या होती है, सिंपैथेटिक, थेटिक और पैरासिम्पैथेटिक, थेटिक दोनों प्रकार की होती है। आपको पता होगा सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक क्या काम करती है, हाँ, हमारे ब्लड प्रेशर को रेगुलेशन करने में। Very good Kusum Kumari. Sympathetic और पैरासिम्पैथेटिक ये क्या काम करती है, ब्लड प्रेशर को, जो ब्लड प्रेशर होता है ना उसको रेगुलेट करने का काम करती है। समझ में आया ना आप लोगों को, ब्लड प्रेशर को क्या करने का काम करती है, रेगुलेट करने का। सिंपैथेटिक स्टिमुलेट होती है तो क्या होती है, वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन हो जाता है, क्या हो जाता है, वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन हो जाता है। यदि मान लो ये डैमेज हो गई, यहाँ पे मान लो चोट लग गई, ये नर्व यहां से टूट गई, ये यहाँ के नीचे वाली टूट गई, ये डैमेज हो गई, तो इसकी वजह से क्या हो सकता है, अब यहाँ का नीचे वाला काम नहीं करेगा, काम नहीं करेगा तो ब्लड वेसल्स के ऊपर इफेक्ट नहीं आएगा, और इसकी वजह से क्या हो जाएगा, बिल्कुल है ना, वेरी गुड, थर्टेब्रा होता है और वेरी गुड, ठीक है। तो उसकी वजह से जो क्या होगा, उसकी वजह से हाइपोवोल्यूमिया हो जाएगा, क्या हो जाएगा, वेरी गुड, मैं सोचा थर्टी वन पेयर्स नर्व होती है और थर्टी थ्री, हाँ, तो उसकी वजह से क्या हो जाएगा, उसकी वजह से जो है शोक हो जाएगा। शोक कौन सा शोक होगा, न्यूरोजेनिक SHOCK हो जाएगा, है ना। तो यहां पर अगर बात करें अपन, इस पे लिखे जैसे कि ट्रॉमेटिक स्पाइनल कॉर्ड इंजुरी, यहां पे लिख लो ट्रॉमेटिक एक spinal cord injury, cord injury है ना, इंजुरी, ठीक है, ट्रॉमेटिक स्पाइनल कॉर्ड इंजुरी यानी कि जो हमारी रीढ़ की हड्डी के अंदर चोट लगने की वजह से, ठीक है, नमस्ते, रीढ़ की हड्डी के अंदर जो है चोट लगने की वजह से, ठीक है, है ना। या आप सिंपल भी लिख सकते हैं spinal cord injury, spinal cord injury भी लिख सकते हैं, स्पाइनल कॉर्ड इंजुरी, रीढ़ की हड्डी में चोट लगने से, रीढ़ की हड्डी हड्डी में चोट से, है ना, रीढ़ की हड्डी में चोट से, ये इसकी वजह से हो सकती है, ठीक है। हाँ, इसके अंदर जो है बिल्कुल, इसके अंदर वैसे इसका एक डिफरेंशिएट है, मैं बता दूंगा आपको सिम्टम्स। इसके अंदर जो है ब्रेडिकार्डिया और वार्म स्किन देखने को मिलती है। इसके अंदर मैं बता देता हूं आपको, इसके अंदर क्या होता है, ब्रेडिकार्डिया होता है। ब्रेडिकार्डिया मतलब समझ में आया, यानी कि हार्ट रेट कम हो जाती है इसके अंदर। क्यों होती है कम? क्योंकि नर्व टूट गई। अब जब नर्व टूट ही गई तो वहां पर सप्लाई नहीं करेगी हार्ट में, हार्ट में यदि सप्लाई नहीं करेगी तो मेरी बात सुनो क्या होगा, हार्ट में सप्लाई नहीं करेगी तो हार्ट में क्या होगा भाई, उसकी चाल कम हो जाएगी, यानी कि उसकी वजह से क्या होगा, क्या होगा उसकी वजह से, हाँ उसकी वजह से हार्ट रेट कम हो जाएगी। तो इसके अंदर जो है ब्रेडिकार्डिया देखने को मिलता है। वो मैं आपको साइन सिम्टम्स लिखाऊंगा, उसमें मैं आपको एक एक के साइन सिम्टम्स आप लोगों को लिखवा दूंगा मैं, ठीक है। यहां पर बात कर लेते हैं अपन, नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन यहाँ पर। नेक्स्ट है वो है, अपन ने क्या पढ़ा था यहाँ पर, नेक्स्ट है septic shock, septic shock. Next है septic, septic shock, septic shock. भाई सेप्टिक SHOCK क्या होता है आपको पता? सेप्टिक SHOCK क्या होता है? सेप्टिक SHOCK की अगर कंडीशन की बात करें अपन, सेप्टिक SHOCK की यदि बात करें तो सेप्टिक SHOCK क्या होता है कि हमारे बॉडी के अंदर क्या हो, जैसे मान लो इन्फेक्शन हो गया, क्या हो गया, इन्फेक्शन हो गया हमारे बॉडी के अंदर। इनसे इन्फेक्शन पता है ना आपको, हाँ ना, कोई भी ऑर्गेनिज्म हमारी बॉडी के अंदर चला गया और वो उसने क्या किया, मल्टीप्लिकेशन और ग्रोथ किया, हमारी बॉडी के अंदर चला गया और मल्टीप्लिकेशन और ग्रोथ किया उसने। ग्रोथ करने से क्या हो गया, जो जो क्या होते हैं वो क्या छोड़ते हैं, जहर छोड़ते हैं। जहर कौन छोड़ते हैं, जहर, है ना, कौन, ऑर्गेनिज्म। उसकी वजह से क्या होता है, जहर छोड़ने की वजह से क्या होता है कि हमारा जो है, हमारी जो बॉडी है, है ना, वो बॉडी के अंदर क्या हो जाता है, हाँ, वो उस बॉडी के इन्फेक्शन होने की वजह से क्या होता है, इन्फेक्शन फैलने की वजह से, उस जहर की वजह से क्या होता है कि टिश्यू के अंदर जो है परफ्यूजन कम हो जाता है, टिश्यू के अंदर जो है परफ्यूजन कम हो जाता है और टिश्यू जो है डैमेज हो जाता है या नेक्रोसिस हो जाता है और डैमेज हो जाते हैं, ठीक है, हाँ ठीक है, वेरी गुड। तो यहाँ पर अपन इसमें लिख लेते हैं, अपन इसके अंदर लिख लेते हैं, जैसे यूरिन ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो गया है ना, इसमें लिख लेते हैं, यहाँ पर लिख लो, इसमें लिखो यह सीवियर इन्फेक्शन के कारण होता है।
है ना, यहाँ पर लिख लेना, इसके ऊपर स्टार लगा लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर स्टार आप लगा लेना क्योंकि ये एग्जाम के अंदर पूछा जा सकता है। क्या होता है, सीवियर इन्फेक्शन के कारण होता है, ठीक है। हाँ, फोर्स बाइट अलग चीज होती है भाई, फोर्स बाइट अलग चीज होती है। फोर्स बाइट के अंदर तो ठंड लगने की वजह से होता है, फोर्स बाइट अलग होती है, ठीक है। हाँ, तो ये क्या होता है, सीवियर जो है, सीवियर इन्फेक्शन के कारण होता है, यानी कि जो बैक्टीरिया के जो टॉक्सिन होते हैं उसकी वजह से होता है, है ना। हाँ ठीक है, जो है हाँ, जैसे कि मान लो किसमें, जैसे हाँ ठीक है, जैसे सेप्टिक अबॉर्शन हो गया, बहुत सारी कंडीशंस हो सकती है, जैसे कि जो है जैसे निमोनिया हो गया, निमोनिया की वजह से हो गया, न्यूमोनिया, न्यूमोनिया, न्यूमोनिया कहता है ना, निमोनिया के अंदर जो है डेथ हो गई, न्यूमोनिया हो गया, न्यूमोनिया हो गया। इसके अलावा सेलुलाइटिस, सेलुलाइटिस, हाँ सेलुलाइटिस, लाइटिस, सेलुलाइटिस हो गया, है ना, निमोनिया हो गया, सेलुलाइटिस हो गया। इसके अलावा और क्या हो सकता है, यूटीआई हो गया, है ना, यूटीआई, है ना, यूरिन ट्रैक्ट इन्फेक्शन, है ना, यूरिनरी नरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, इन्फेक्शन या संक्रमण, यूरिन ट्रैक्ट संक्रमण हो गया, ठीक है, ये हो गया, यूटीआई हो गया, ठीक है। इसके अलावा और कौन कौन सी कंडीशन हो सकती है, बिल्कुल है ना, सेप्टिक अबॉर्शन हो गया, सेप्टिक अबॉर्शन, है ना, सेप्टिक अबॉर्शन हो गया, ठीक है, इस कंडीशन में भी हो सकता है, सेप्टिक अबॉर्शन की कंडीशन में भी ये हो सकता है, ध्यान रख लेना। हाँ, ई कोलाई की वजह से, वेरी गुड, ई कोलाई की वजह से हो सकता है, ठीक है। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट होता है मेनिंजाइटिस, बहुत इंपॉर्टेंट है मेनिंजाइटिस, मेनिंजाइटिस, इसमें तो अक्सर एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा जाता है, इसमें तो क्वेश्चन पूछा जाता है मेनिंजाइटिस का। तो इसमें क्या होता है, इसका जो सिम्टम्स होता है इसके अंदर क्या है, सर्कुलेटरी कोलेप्स हो जाता है। क्या हो जाता है इसके अंदर, सर्कुलेटरी कोलेप्स हो जाता है। किसमें, मेनिंजाइटिस के अंदर। ध्यान रखना, मेनिंजाइटिस के अंदर जो होता है सर्कुलेटरी कोलेप्स हो जाता है, ये पूछा जाता है इसके अंदर, है ना। इसके अलावा अपेंडिक्स रप्चर हो गई वैसे कंडीशन में, जो अपेंडिक्स कई बार क्या होता है, अपेंडिक्स जो है रप्चर हो जाती है। मेनिंजाइटिस पता है ना, जो ब्रेन की जो मेनिंजेस लेयर होती है उसके अंदर जो है संक्रमण हो जाता है, ठीक है। ऐसी कंडीशन में हो सकता है, क्या हो सकता है अपने यहाँ पर जो है सेप्टिक शॉक हो सकता है, है ना। इसके अलावा अपना जो है anaphylactic shock, anaphylactic shock, phylactic shock, anaphylactic shock, anaphylactic lactic shock, एनाफाइलेक्टिक शॉक होता है क्या भाई? यदि बात करें एनाफाइलेक्टिक शॉक की, तो एनाफाइलेक्टिक शॉक क्या होता है कि हमारी बॉडी के अंदर क्या होती है, हाइपर सेंसिटिविटी हो जाती है। हमारी बॉडी में क्या हो जाती है, हाइपर सेंसिटिविटी, ध्यान रखना, hyper sensitivity, sensitivity, hyper sensitivity. हमारी बॉडी के अंदर क्या हो जाती है, हाइपर सेंसिटिविटी हो जाती है। जैसे मान लो क्या होता है कि किसी कीड़े ने आपको काट लिया, है ना, हाँ किसी कीड़े ने काट लिया, तो हमारी बॉडी के अंदर क्या होती है, एंटीजन एंटीबॉडी होती है, आपको पता है एंटीजन एंटीबॉडी होती है। तो हमारी एंटीजन एंटीबॉडी होती है, जब कई बार क्या होता है हमारी बॉडी क्या होती है, बहुत ज्यादा रिएक्टिव हो जाती है। बहुत ज्यादा रिएक्टिव होने से क्या हो जाती है, जैसे कि क्या होता है, हिस्टामाइंस रिलीज होते हैं। क्या हो जाते हैं, हिस्टामाइंस रिलीज हो जाते हैं। जैसे हिस्टामाइंस होते हैं ना, हिस्टामाइंस, ध्यान रखना, हिस्टामाइंस जो है वो क्या है, रिलीज हो जाते हैं। और हिस्टामाइंस जो है एक तरह से ये साइटोकाइनिन और हिस्टामाइन जो होते हैं क्या होते हैं, एक इंफ्लामेटरी एजेंट होते हैं। मतलब ये ब्लड वेसल्स को डायलेट कर देते हैं। क्या कर देती है, ब्लड वेसल्स जो होती है हमारी ब्लड वेसल्स, वेसल्स उन्हें क्या कर देते हैं, ये डायलेट कर देते हैं। ब्लड वेसल्स को क्या कर देते हैं, वेसल्स डायलेट कर देते हैं। अब ये डायलेट होने की वजह से क्या हो जाएगा, बीपी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, है ना। इसके अंदर जो, हाँ वेरी गुड, इसके अंदर जो ड्रग ऑफ चॉइस होती है वो क्या होती है भाई, बिल्कुल सही कहा आपने। इसके अंदर यदि ड्रग ऑफ चॉइस की बात करें अपन, तो इसके अंदर जो ड्रग ऑफ चॉइस होती है वो होती है कौन, एड्रेनलिन, है ना। क्या होती है, एड्रेनलिन, ध्यान रख लेना, वेरी गुड। ये एग्जाम के अंदर पूछा जाता है, एग्जाम के अंदर क्वेश्चन बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, इसमें से क्वेश्चन आता है। तो यहां पर आप लिख लो इसके अंदर ये किसमें होता है, मोस्ट ऑफ किसमें होता है, ये बॉडी की हाइपर सेंसिटिविटी एक्टिव होने के कारण। यहां पर लिख लो आप बॉडी की, है ना, बॉडी की क्या है, बॉडी की हाइपर सेंसिटिविटी विटी होने के कारण, हाइपर सेंसिटिविटी होने के कारण, ठीक है। बॉडी की हाइपर सेंसिटिविटी कौन कौन सी हो सकती है भाई, देखो यहां पर जो है, जैसे कि मान लो किसी भी किसी इंसेक्ट बाइट, इंसेक्ट बाइट है ना, किसी जानवर के काटने से, कीड़े के काटने से। इसके अलावा क्या हो सकता है, इसके अलावा जैसे कि आपको पता है ना पेनिसिलिन की वजह से, ड्रग्स, ड्रग्स की वजह से, जैसे पेनिसिलिन हो गया, पेनिसिलिन, पेनिसिलिन की वजह से होता है, पेनिसिलिन, पेनिसिलिन की वजह से हो सकता है, ठीक है, पेनिसिलिन जो होता है उससे हो सकता है, ठीक है। तो इन सब कंडीशन में क्या हो सकता है, जो है यह एनाफाइलेक्टिक शॉक हो सकता है, ठीक है, समझ में आ गया। हाँ, पेनिसिलिन की वजह से हो सकता है। गुड गुड इवनिंग। इसके अंदर एक क्वेश्चन लिख लेना आप लोग, वैसे मैं वही बताऊंगा इसके अंदर, इसके अंदर जो है ड्रग ऑफ चॉइस होती है ना, ड्रग ऑफ चॉइस चॉइस वो होती है इसके अंदर एड्रेनलिन, ध्यान रखना। वैसे तो मैं अलग से लिखाऊंगा इसको, एड्रेनलिन होती है इसके अंदर, एड्रेनलिन, ध्यान रखना, एड्रेनलिन इसके अंदर जो है ड्रग ऑफ चॉइस है। वैसे तो मैं अभी इसका जो मैनेजमेंट बताऊंगा उसके अंदर आपको सारा मैं आपको दिखाऊंगा इसके अंदर, ठीक है। तो इसके अंदर जो ड्रग ऑफ चॉइस कौन सी है वो है एड्रेनलिन, ध्यान रख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन जो है अक्सर एग्जाम के अंदर पूछा जाता है, ठीक है। इसके अलावा बात कर लेते हैं नेक्स्ट इलेक्ट्रिक शॉक, ठीक है। नेक्स्ट अपना वो है इलेक्ट्रिक शॉक। शॉक भाई इलेक्ट्रिक शॉक में तो क्या होता है, एक तरह से बर्न ही होता है तो, है ना, इलेक्ट्रिक बर्न होता है, है ना। तो इसमें भी जो है, है ना, इलेक्ट यहाँ पर लिख लो लाइट की वजह से, है ना, ये शॉक किससे लगता है, है ना, इलेक्ट्रिसिटी के द्वारा क्या होता है, सर्कुलेटरी कोलैप्स हो जाता है, कोलैप्स हो जाता है, ठीक है, इलेक्ट्रिक शॉक। हाँ, इलेक्ट्रिक का शॉक का मैनेजमेंट का मैं रेस्क्यू बता दूंगा, इसमें सर्कुलेटरी कोलैप्स हो जाता है। अब यहां पर बात करें अपन साइन और सिम्टम्स की, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें से एग्जाम के अंदर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। मैं आज जो टॉपिक पढ़ा रहा हूं काफी इंपॉर्टेंट है, मैं बोल रहा हूं डेफिनेटली इसमें से एग्जाम के अंदर क्वेश्चंस आएंगे आप लोगों के लिए, मैं डेफिनेटली बोल रहा हूं आपको इसमें से क्वेश्चंस आपको एग्जाम के अंदर देखने को मिलेंगे, ठीक है। यहां पर बात कर लेते हैं अपन इसके साइन सिम्टम यानी लक्षण, यानी कि साइन एंड सिम्टम्स यानी कि लक्षण, इनके क्या क्या लक्षण आपको देखने को मिलेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहां पर अगर बात करें अपन तो सबसे पहली बात तो शोक का सबसे पहला बेस्ट इंडिकेटर क्या है, ब्लड प्रेशर। क्या है बेस्ट इंडिकेटर, क्या है, ब्लड प्रेशर। ये एग्जाम के अंदर पूछा गया है आपको, ऑप्शन में यदि टेकीकार्डिया दे और ब्रेडिकार्डिया दे, टेकीकार्डिया दे, ब्रेडिकार्डिया दे या ब्लड प्रेशर दे, तो आपका सबसे पहला इंपॉर्टेंट साइन है वो क्या है, ब्लड प्रेशर। इसके अंदर क्या हो जाता है, लो हो जाता है।
नॉर्मल बीपी कितना होता है? 120/80, कितना होता है? 120/80, ठीक है। तो यहां पर अगर साइन सिम्टम की बात करें तो इसके अंदर सबसे पहला जो लक्षण है हर शोक का, वो चाहे किसी भी प्रकार का शोक हो, तो उसके अंदर जो है ब्लड प्रेशर जो है कम हो जाता है, ठीक है, बिल्कुल हाइपोटेंशन हो जाता है, है ना। तो सबसे पहला जो अपना जो लक्षण रहेगा वो मैं आपको सारे सारे शोक का लिखा देता हूँ, एक साथ ही लिखा देता हूँ मैं चार्ट बना के, है ना, चार्ट बना के लिखा देता हूँ नेक्स्ट वाले में। तो यहाँ पर आपको लिख देता हूँ, यहाँ पे शोक लिखा देता हूँ, शोक शोक लिखा देता हूँ, है ना, के टाइप्स, और यहाँ पर जो है साइन सिम्टम लिखा देता हूँ, साइन और सिम्टम्स, सिम्टम्स, है ना, ये लिखा देता हूँ ऐसे, ठीक है। तो यहाँ पर जो है नेक्स्ट पहला वाला अपना है वो है, पहला अपन ने क्या पढ़ा था वही उसी को देखते हैं अपन ये पहले क्या पढ़ा अपन ने, नहीं अपन ने पढ़ा कार्डियोजेनिक शॉक। क्या पढ़ा अपन ने? Cardiogenic shock, hypovolemic shock. तो सबसे पहले अपन बात करेंगे वो है कार्डियोजेनिक शॉक के बारे में अपन बात करेंगे। यहाँ पे लिखते हैं cardiogenic shock, genic shock, cardiogenic shock. अब इसके अंदर सबसे इसके अंदर जो लक्षण क्या क्या देखने को मिलेंगे हमें, इसके अंदर जो है क्या क्या देखने को देखने को मिलेंगे भाई। कार्डियोजेनिक शॉक की यदि बात करें अपन तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात क्या है इसके अंदर जो क्या है, देखो हाइपोटेंशन इसमें देखने को मिलेगा, हाइपोटेंशन, हाइपोटेंशन, हाइपोटेंशन का मतलब क्या होता है, बीपी जो है सिस्टोलिक वो कितना हो जाए, कितने से कम हो जाए, है ना, बीपी सिस्टोलिक कितना हो जाए, कितना हो जाए, hundred M M H M M of H G से कम हो जाता है, ठीक है, hundred M M of H G से बिलो हो जाता है कौन, सिस्टोलिक, समझ में आ गया, सिस्टोलिक जो है hundred M M of H G से कम हो जाता है, ठीक है, हाँ, ये देखने को मिलेगा। इसके बाद जो है देखने को मिलेगा, इसके बाद में टेकिकार्डिया, टेकिकार्डिया, ट्रैकिकार्डिया, कार्डिया, है ना। टेकिकार्डिया का मतलब होता है यानी कि हार्ट रेट है ना बढ़ जाती है, हार्ट रेट कितने से ऊपर हो जाती है, क्या हुआ, क्या हो गया, टेकिकार्डिया, टेकिकार्डिया को क्या हो गया, हाँ, इसके अंदर जो हार्ट रेट है ना वो हंड्रेड से अबोव हो जाती है, हंड्रेड से अबोव, हंड्रेड से अबोव हो जाती है बीट पर मिनट, पर मिनट, ध्यान रखना टेकिकार्डिया, उसे कहते हैं अपन जो है टेकिकार्डिया। ये देखने को मिलेगा। इसके अलावा वीक पल्स देखने को मिलेगी, वीक पल्स, वीक पल्स, है ना, कमजोर पल्स देखने को मिलेगी इसमें, ठीक है। हाँ, वीक पल्स इसमें देखने को मिलेगी किसके अंदर, कार्डियोजेनिक शॉक के अंदर। इसके अलावा अगर बात करें अपन यहाँ पर कार्डियोजेनिक शॉक की यदि बात करें अपन, तो इसके अंदर जो दूसरा देखने को मिलेगा वो देखने को मिलेगा अपना जो है यहाँ पर जो है क्या देखने को मिलेगा, इसके अंदर जो देखने को मिलेगा वो मिलेगा अपना क्या है, क्रेकल्स। क्या होगा, क्रेकल्स। हाँ, क्रेकल्स, क्रेकल्स मतलब क्या होता है, देखो यहां पर अगर बात करें क्रेकल्स, एक एक और होता है ब्रेडिपनिया या डिस्निया अपन कह सकते हैं, डिस्निया, डिस्निया देखने को मिलेगा इसमें। डिस्निया अगर हम बात करें तो डिस्निया इसमें देखने को मिलेगा, ठीक है। हाँ, डिस्निया, इसकी वजह से क्या हो सकता है, मन मत बोलो, क्या हो गया, पति में लड़का हूं, सडन कुर्मी, हाँ सडन कुर्मी लड़के ही हैं ये तो, ठीक है, हाँ लड़के ही हैं, वो वो महिला नहीं है, आप सोच रहे हो सदानंद कुर्मी जो है कोई महिला, महिला नहीं है, वो लड़का है, ठीक है। यहाँ एक एक और टैकिपनिया, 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 टैकिपनिया का मतलब क्या होता है, टैकिपनिया, टैकिपनिया का मतलब बात करें अपन तो इसमें क्या होता है, जो रेस्पिरेटरी रेट होती है, हाँ रेस्पिरेटरी रेट कब से, जो रेस्पिरेटरी रेट की बात करें, जो रेस्पिरेटरी रेट होती है, रेस्पिरेटरी रेट कितने से ऊपर चली जाती है भाई बताओ, 24 ब्रीथ पर मिनट से ज्यादा चली जाती है, उसे क्या कहते हैं अपन, उसे कहते हैं अपन टैकिपनिया। 24 ब्रीथ पर मिनट से ऊपर चली जाती है तो उसे क्या कहेंगे अपन, उसे क्या कहेंगे अपन, टैकिपनिया। टैकिपनिया इसमें देखने को मिलता है, है ना। तो ये देखो मेरी बात सुनो, ये जो लक्षण है ये तो सेम ही है, ये लक्षण तो सेम ही, इसके ऊपर स्टार लगा लेना। सबसे पहला इंपॉर्टेंट साइन अपना यही होता है, हाइपोटेंशन, बीपी कम हो जाता है। जब बीपी कम हो जाता है तो फिर इसके बाद में टेकीकार्डिया। अब यदि हाइपोटेंशन ऑप्शन में नहीं है तो हम किसको लगाएंगे, पहला फर्स्ट टेकीकार्डिया को लगाएंगे अपन, है ना, फर्स्ट टेकीकार्डिया को लगाएंगे, ठीक है, समझ में आ गया। पहले आए हाइपोटेंशन तो हाइपोटेंशन इसका इंडिकेटर है, यदि हाइपोटेंशन नहीं है तो फिर अपन क्या लगाएंगे, टेकीकार्डिया को लगाएंगे एग्जाम के अंदर, ठीक है। इसके अलावा और क्या हो सकता है इसके अंदर, इसके अलावा जो है क्रेकल्स देखने को मिल सकते हैं, लंग्स के अंदर जो है क्रेकल्स देखने को मिल सकते हैं। क्रेकल्स की बात करें अपन, लंग्स के अंदर जो है क्रेकल्स देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। क्रेकल्स मैं आपको बताता हूं, क्रेकल्स, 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 क्रेकल्स देखने को मिल सकते हैं। क्रेकल्स क्यों देखने को मिलेंगे भाई? हाँ, नोर एड्रेनलिन देते हैं ना, हाँ बिल्कुल देते हैं, नोर नोर एड्रेनलिन देते हैं अपन कार्डियोजेनिक शॉक के अंदर। क्रेकल्स देखने को मिल सकते हैं। क्रेकल्स क्या होते हैं भाई? क्रेकल्स की अगर बात करें, क्रेकल्स क्या होते हैं?
हाँ, क्रैकल्स क्या होता है, देखो मेरी बात सुनो, ये हार्ट है अपना, आपको पता है यहाँ पर जो है क्या है, अपने लंग्स होते हैं, लंग्स ऐसे। तो यहाँ पर क्या होती है, इसके अंदर जो है सप्लाई करती है कौन, पल्मोनरी आर्टरी, ठीक है। तो यहाँ पर अगर ये फेल हो जाएगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर जो है पानी भर जाएगा। तो ये जो हार्ट इनमें है ना, लंग्स के अंदर क्या है, क्रैकल्स आपको देखने को मिलेंगे, है ना, बिल्कुल आपको क्रैकल्स मतलब जैसे पानी के बुलबुले होते हैं ना, वैसे आपको जो है देखने को मिलेंगे इसके अंदर, ठीक है, समझ में आ गया, ये आपको देखने को मिलेगा इसके अंदर, ठीक है। चलो एनाफाइलेक्टिक शॉक के अंदर अपन एड्रेनलिन देते हैं, उसमें नॉर एड्रेनलिन देते हैं, उसमें एड्रेनलिन देते हैं, ठीक है। हाँ, उसके अंदर अपन क्या देते हैं, एड्रेनलिन देते हैं। क्यों देते हैं एड्रेनलिन? क्योंकि एड्रेनलिन का जो इमीडिएट इफेक्ट आता है, एड्रेनलिन तो अपन इसमें भी देते हैं, कार्डियोजेनिक शॉक में भी देते हैं, लेकिन बाद में इसमें क्या जो है अपन जो है कौन नॉर एड्रेनलिन को दे देते हैं अपन, ठीक है, क्योंकि इमीडिएट इफेक्ट होता है। जैसे आपने बुखार खाई, तुरंत गोली खाई, तुरंत आपका ठीक हो गया, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन यहाँ पर hypovolemic shock, hypovolemic shock, hypovolemic shock, ठीक है, हाइपोवोलेमिक शॉक। हाइपोवोलेमिक शॉक के अंदर बात करें, मिक शॉक बात करें तो इसमें क्या होता है, इसमें क्या होता है, इसमें सबसे पहले जो है देखो, इसमें भी वही हाइपोटेंशन होता है और टेकीकार्डिया होता है। इसमें क्या होता है, हाइपोटेंशन होता है और टेकीकार्डिया होता है, ठीक है ना, हाइपोटेंशन और टेकीकार्डिया, वही हाइपोटेंशन टेंशन और टेकीकार्डिया, कार्डिया यानी कि हार्ट रेट बढ़ जाती है, ठीक है। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट फीचर इसके अंदर देखने को मिलता है, वो होता है कूल, ठीक है, क्या होती है, कूल, है ना, पेल मोस्ट। देखो वैसे तो कूल इसमें भी होती है, इसमें के अंदर भी कूल होती है, ध्यान रखना, इसके अंदर भी जो है स्किन क्या होती है, इसके अंदर भी कूल होती है। यहाँ पर आप चाहो तो लिख लो, इसके अंदर जो है कूल होती है स्किन, स्किन जो है क्या हो जाती है, cool skin, cool cool skin, ठीक है, इसमें देखने को मिलती है कूल पेल स्किन, ठीक है, कूल और पेल स्किन देखने को मिलती है। इसके अंदर भी जो है क्या होती है, सेम इसके फीचर भी वही है, कूल, यहाँ पर लिखो कूल या कूल पेल स्किन, ये देखने को मिलती है इसमें, कूल पेल स्किन इसमें देखने को मिलती है, ठीक है, ये एक तरह से कोल्ड हो जाती है स्किन, ठीक है, है ना। और इसके अंदर एक और इंपॉर्टेंट, हाँ ठीक है, कूल पेल स्किन इसमें देखने को मिलती है। यूरिन आउटपुट तो दोनों में कम होता है, यूरिन आउटपुट इसमें भी कम होता है, बिल्कुल वीक थ्री डी पल्स इसमें देखने को मिलती है। क्या मिलती है, वीक थ्री डी पल्स, समझ में आ गया, हाँ वीक थ्री डी पल्स, समझ में आ गया, वीक थ्री डी लिखना चाहो तो आप लिख सकते हैं वीक।
थ्री डी पल्स, है ना, वीक थ्री डी पल्स में देखने को मिल सकती है, मिलती है इसके अंदर, है ना। तो ये अक्सर एग्जाम के अंदर ये पूछा जाता है आपसे, ये पूछा जाता है अक्सर एग्जाम के अंदर, यहां से क्वेश्चन से पूछा जाता है। ओलिगोयूरिया तो मिलता है। अच्छा इसमें है ना क्या होता है, यूरिन आउटपुट कम हो जाता है, इसमें भी यूरिन आउटपुट कम हो जाता है, इसके इसके अंदर भी देखो सब शॉक के अंदर यूरिन आउटपुट कम हो जाता है, ठीक है। हाँ, जितने भी शॉक है सब में यूरिन आउटपुट कम हो जाता है, क्योंकि वहां पर जो है ट्रांसफ्यूजन नहीं पहुंचता है किसका, चाहो तो आप इसमें लिख लीजिए यूरिन आउटपुट जो है कम हो जाता है, किसमें, यहाँ पर decrease urine output, urine output ध्यान रखना, आउटपुट पुट कितने थर्टी एम एल से बिलो पर आवर्स बिलो, है ना, कम, डिक्रीज, डिक्रीज हो जाता है इससे। मेरी बात सुनो, थर्टी एम एल पर आवर से क्या हो जाता है, कम हो जाता है, बहुत कम हो जाता है, सब शॉक के अंदर हो जाता है। क्यों? क्योंकि वहां पर जो है, जो किडनी है, किडनी पर प्रॉपर क्या है, फ्लूइड नहीं पहुंच रहा है, और फ्लूइड नहीं पहुंच रहा तो उसकी वजह से क्या हो जाएगा, यूरिन आउटपुट है जो वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। यहां पर आप लोगों से पूछा जाए सबसे पहले कि सबसे पहला सिम्टम्स क्या है जो है शॉक को रिजोल्व करने का, तो शॉक को रिजोल्व करने का जो सबसे पहला सिम्टम होता है वो क्या होता है, इंक्रीज यूरिन आउटपुट। क्या कहते हैं उसे अपन, इंक्रीज यूरिन आउटपुट, यानी कि जो यूरिन आउटपुट है वो बढ़ गया है, ठीक है। ये पूछा जाता है एग्जाम के अंदर, अक्सर ये पूछा जाता है एग्जाम के अंदर, शॉक यदि रिजोल्व हो गया तो उससे क्या कहेंगे अपन, ठीक है, वैसे कंडीशन में यूरिन आउटपुट जो है बढ़ जाता है, ठीक है। हाँ, वेरी गुड। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन यहाँ पर। अब अब नेक्स्ट बात कर रहे हैं अपन, वो है अपना जो है नेक्स्ट है वो है न्यूरोजेनिक शॉक। न्यूरोजेनिक शॉक यहाँ पर हो गया ना अपना, जो क्या, क्या हो गया अपना, हाँ ठीक है, न्यूरोजेनिक शॉक अपन बात कर रहे हैं अपन, न्यूरोजेनिक शॉक लिख लो आप तो, कोई दिक्कत नहीं है। कई बार क्या होता है भाई, हम रट के तो आते नहीं तो आगे पीछे हो जाते हैं सेंटेंस, तो उसकी चिंता नहीं करना आपको, है ना। Neurogenic shock, neurogenic shock, neurogenic shock ये बहुत इंपॉर्टेंट है, शॉक बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत महत्वपूर्ण है, न्यूरोजेनिक शॉक बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो यहां पर सबसे पहली बात तो यह है कि इसके अंदर क्या होता है, है ना, बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर स्टार लगा लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर होता है ब्रेडिकार्डिया, ब्रेडिकार्डिया, ध्यान रखना ब्रेडिकार्डिया इसमें देखने को मिलता है। क्यों देखने को मिलता है, इसके कारण क्या है? क्योंकि इसके अंदर जो कारण इसलिए है क्योंकि हार्ट की जो है नसें हैं वो कट जाती है। क्या होती है, जैसे मान लो ये हार्ट है, अब यहाँ पर पंप करने वाली नसें नसें होती है ना, सिंपैथेटिक पैरासिम्पैथेटिक, तो ये क्या हो जाती है, यहाँ से कट जाती है। जब कट गई तो ये क्या होगा, हार्ट रेट कम हो जाएगी, ठीक है, हार्ट रेट कम हो जाएगी। तो इसमें देखने को मिलता है वो ब्रेडिकार्डिया। इसके ऊपर तो दस स्टार लगा लेना, बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके ऊपर तो मैं कह रहा हूँ चौबीस कैरेट गोल्ड है ये, जो चौबीस कैरेट गोल्ड है सऊदी अरब से लाया हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर जो है स्टार लगा लेना। नेक्स्ट इसके अंदर जो काफी इंपॉर्टेंट चीज देखने को मिलती है वो देखने को मिलती है वार्म ड्राई स्किन, बहुत इंपॉर्टेंट। बीपी तो मिलता है, बीपी तो देखो हाइपोटेंशन तो दोनों में मिलेगा, है ना, हाइपोटेंशन तो पूरे शोक के अंदर ही मिलेगा, है ना। नेक्स्ट है बीपी तो मिलता है, बीपी सब में मिलेगा वो, हाइपोटेंशन तो पूरे शोक में ही है, कोई सा भी शोक हो। नेक्स्ट इसके अंदर warm dry skin, dry skin ये भी ध्यान रख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है, एम्स के अंदर पूछा गया है, एम्स के एग्जाम होते हैं उनके अंदर पूछा गया है, ये भी पूछा गया है, एम्स के अंदर एग्जाम आते हैं उनके अंदर ये पूछा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके ऊपर स्टार लगा लेना, चौबीस कैरेट गोल्ड है, ठीक है। वार्म ड्राई स्किन ये देखने को इसके अंदर जो है मिलता है। शोक बोले तो हाइपोटेंशन, वेरी गुड, शोक का नाम ही हाइपोटेंशन है, ठीक है, है ना, वार्म ड्राई स्किन। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन यहाँ पर, ठीक है, वेरी गुड, है ना। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन यहाँ पर जो है, ठीक है, नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन यहाँ पर एनाफाइलेक्टिक शॉक, नहीं नहीं वो पढ़, नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन यहाँ पर एनाफाइलेक्टिक नहीं, सेप्टिक शॉक, सेप्टिक शॉक कुछ इंपॉर्टेंट लिखवा रहा हूं मैं, सारे नहीं लिखवा रहा हूं। Septic shock, septic shock, septic shock, septic shock, septic shock के अंदर क्या देखने को मिलता है, है ना, वेरी गुड सर, एक बार समझा दीजिए प्लीज। किसको समझाना बताओ, किसको समझाना? चौधरी, चौधरी किसको समझाना बताओ, हाँ बताओ, चौधरी महानंदा किसको समझाना है, किस चीज को समझाना मेरे को बताओ, तभी मैं आपको बता दूंगा, बताओ किसको समझाना। इसके अंदर क्या होती है, इसके अंदर देखो हाइपोटेंशन तो आपको देखने को मिलता है, हाइपोटेंशन तो सब में देखने को मिलेगा। इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर जो है वार्म, है ना, वार्म फ्लश्ड स्किन मिलेगी आपको देखने को लिए। क्या मिलेगी, वार्म, है ना, वा, पिंक वार्म फ्लश्ड स्किन मिलेगी, पिंक वार्म फ्लश्ड स्किन देखने को मिलेगी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी टेकिकार्डिया और ये सारी चीजें तो इसमें देखने को सब में मिलती है, ठीक है, टेकिकार्डिया तो ये सब में मिलती है। अगर बात करें इस पे स्पेशल साइन क्या होगा, पिंक Pink warmed, warmed, pink warmed है ना, pink warmed flushed skin, skin है ना, लाल होगी और वार्म होगी। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, बहुत इंपॉर्टेंट है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि क्या होगी इसके अंदर टॉक्सिन निकलते हैं, है ना। न्यूरोजेनिक शॉक को मैं बता दूंगा अभी। पिंक होगी, पिंक यानी कहने का मतलब जो है, हाँ पिंक होगी और क्या होगी, फ्लश्ड स्किन होगी, ठीक है, वेरी गुड, हाँ पिंक वार्म और फ्लश्ड स्किन। शॉक तो सब में देखने को मिलेगा, यानी टेकिकार्डिया तो सब में अपन को देखने को मिलेगा, ठीक है, टेकिकार्डिया सब में देखने को मिलेगा। फीवर भी देख, इसमें इसमें क्या हो सकता है, हाई ग्रेड फीवर देखने को मिल सकती है, हाई ग्रेड फीवर, फीवर देखने को मिल सकती है, हाई ग्रेड फीवर इसमें देखने को मिल सकती है। टेकिकार्डिया सब में फर्स्ट साइन है, टेकिकार्डिया तो आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट बात कर लेते हैं, मैं आपको समझाता हूँ शो न्यूरोजेनिक के बारे में। न्यूरोजेनिक, न्यूरोजेनिक ये बोल रहे हैं चौधरी, तो न्यूरोजेनिक के बारे में बताता हूँ। देखो ये मेरी बात सुनो, ये हमारा हार्ट है, ये हार्ट है, ये ये हार्ट है, ये हार्ट है, ये हार्ट है, ये हार्ट है, ये इस प्रकार से हमारा जो है हार्ट आपको देखने को मिलेगा इस प्रकार। अच्छा हार्ट में कौन सी नर्व सप्लाई करती भाई, है ना, बट न्यूरो में गलत, क्या हो गया न्यूरो में गलत, हाँ न्यूरो में गलत है बिल्कुल। जो अपना हार्ट है और ये अपना क्या है, स्पाइनल कॉर्ड है, ये क्या ब्रेन है या ब्रेन, ब्रेन, और यहाँ से क्या है स्पाइनल कॉर्ड। तो यहाँ पर क्या होती है, नर्व सप्लाई करती है, ऐसे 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 ऐसे, है ना, ऐसे ऐसे, यहीं से तार जाते हैं ना, ऐसे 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 नर्व सप्लाई करती है, क्या है नर्व, है ना, ऐसे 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 ऐसे, है ना, ऐसे ऐसे नर्व सप्लाई करती है, नर्व, क्या नर्व। अब मेरी बात सुनो, यदि ये टूट गई, ये नर्व क्या हो गई, टूट गई है, ये क्या हो गई, टूट गई है, क्या होती है, टूट गई है, ये टूट गई है, है ना, चोट लग गई इसके बच्चा, चोट की वजह से, चोट की वजह से क्या हो गई, टूट गई। अब टूट गई तो मेरी बात सुनो, वेरी गुड, वेरी ब्रेडिकार्डिया, यहाँ पर क्या हो गया, टूट गई। अब टूटने से क्या हो गया, इसकी जो पंप है, यहाँ पर क्या होता है, पेसमेकर होता है ना, पेसमेकर क्या होता है हार्ट में, पेसमेकर पता है ना, पेसमेकर है ना, जो कि कितनी हंड्रेड बीट से साठ से सौ बीट पर मिनट जनरेट करता है, है ना। कितनी इंपल्सेस जनरेट करता है, साठ से सौ, ठीक है, साठ से सौ इंपल्सेस वो जनरेट करता है, ठीक है, हाँ, जिसे अपन कहते हैं एसए नोड, है ना, साइनो एट्रियल नोड। अब ये जब चोट लग जाएगी तो यहां पर क्या होगा, ब्रेडिकार्डिया, हार्ट रेट है ना जो कम हो जाएगी, ब्रेडिकार्डिया कार्डिया, क्योंकि यहाँ इंपल्सेस नहीं आ रहे ना, यहाँ से तो इंपल्सेस नहीं आ रहे हैं, यहाँ पर इंपल्सेस टूट गए यहाँ पर, ठीक है, तो इसलिए इसके अंदर जो है ब्रेडिकार्डिया देखने को मिलता है, ठीक है, समझ में आ गया आप लोगों को, ये देखने को इसके अंदर मिलता है।
ठीक है, तो ये यहाँ पर देखो, यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट है अपना हो गया हाइपोवोलेमिक शॉक हो गया। नेक्स्ट बात करते हैं सेप्टिक शॉक हो गया, है ना। नेक्स्ट यहाँ पर जो है अपन बात करते हैं वो है anaphylactic shock, anaphylactic shock, anaphylactic shock, anaphylactic shock. इसकी बात करें इसके लक्षणों की, तो इसके अंदर क्या देखने को मिलता है एनाफाइलेक्टिक शॉक के अंदर? देखो यहाँ पर जो देखने को मिलता है वही हाइपोटेंशन तो सब में देखने को मिलेगा ही, है ना। हाइपोटेंशन, हाइपोटेंशन, हाइपोटेंशन तो देखने को मिलेगा ही सही, है ना। इसके अलावा टेकिकार्डिया भी इसमें देखने को मिलेगा, कार्डिया, ठीक है। इसके अलावा क्रेकल्स भी इसके अंदर देखने को मिलते हैं, है ना। हाई सर हर में लो, लो बीपी तो सब में देखने को मिलेगा। इसके अलावा क्रेकल्स इसमें देखने को मिल सकते हैं। क्रेकल्स का मतलब समझ में आएगा ना, क्योंकि इसके अंदर पल्मोनरी एडेमा हो सकता है, एलर्जी की वजह से क्या हो सकती है, सूजन आ सकती है, तो इसके अंदर जो है क्रेकल्स देखने को मिल सकता है। अगर चाहे तो वैसे कफ आ सकता है, डिस्निया आ सकता है। क्रेकल्स वैसे मोस्टली जो है, हाँ ठीक है, वैसे आप इसमें जो है क्रेकल्स नहीं लिख सकते अपन, यहाँ पर लिख लेते हैं अपन डिस्निया हो सकता है। और किसका, पल्मोनरी एडेमा होने की वजह से, पल्मोनरी एडेमा होने की वजह से, पल्मोनरी में पल्मोनरी एडेमा की वजह से, पल्मोनरी एडेमा की वजह से, ठीक है, डिस्निया हो सकता है, कफ हो सकती है, कफ, कफ हो सकता है, ठीक है, ये चीजें हो सकती है। तो यहाँ पर इसमें से अभी तक आपसे कोई नहीं पूछा गया। हाँ हाँ, एक्सट्रीमिटीज जो है बिल्कुल यहाँ पर ये चीजें आपको एग्जाम के अंदर जो है देखने को मिल सकती है, ठीक है। इसके अलावा जो है हाँ अर्टिकेरिया देखने को मिल सकता है, अर्टिकेरिया, अर्टिकेरिया, अर्टिकेरिया क्या होता है? अर्टिकेरिया की बात करें अपन, अर्टिकेरिया, अर्टिकेरिया का मतलब क्या होता है? अर्टिकेरिया का मतलब होता है जिसे स्किन पे क्या हो जाते हैं, दाफड़ यानी चकते हो जाते हैं, चकते बन जाते हैं स्किन के ऊपर, ऐसे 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 क्या हो जाता है, चकते यानी कि धब्बे टाइप बन जाते हैं स्किन के ऊपर, है ना। जैसे कि आपने देखा होगा ना, ये ये इस, आपने देखा होगा कभी कभी खुजाल चलती है तो ऐसे ऐसे क्या, ऐसे ऐसे मोटे मोटे दाफड़ टाइप हो जाते हैं, ऐसे ऐसे कहीं कहीं दाफड़ टाइप। अपन कहते हैं यार चींटी खा ली होगी खाने में, कहते हैं यार चींटी खा ली होगी खाने में, चींटियां खा गए होंगे, ठीक है। तो ये चीजें जो देखने को मिलती है, समझ में आ गया। तो ये जो शोक है बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हाँ, इसके बीच अलग चीज होती है भाई, ड्राई, हाँ इसके बीच अलग चीज होती है, इसके बीच के अंदर जो है, इसके अंदर आपको ऐसा होता है ना, कई बार अपन कहते हैं चींटी खा गई हो गया, चींटी खा ली होगी अपन ने, वैसा इसमें देखने को मिलता है, ठीक है, समझ में आ गया। चलो अब नेक्स्ट मिलेंगे अपन कल वाली क्लास के अंदर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, शुभ रात्रि, जय हिंद। और बाकी स्टूडेंट को भी आप लोग बता दीजिएगा, जो भी आपका फ्रेंड है उनको, हाँ एलर्जी की वजह से बिल्कुल।
उनको बता दीजिएगा जिनको अगर क्लासेस ज्वाइन करनी है तो आपके।